Good afternoon students. हम लोगों का सेकंड चैप्टर है पार्ट्स ऑफ ए प्लांट्स। इस चैप्टर में हम लोग parts of plant and its function पढ़ेंगे। शेप, साइज और हाइट के हिसाब से हमारे इन्वायरमेंट में पांच तरह के प्लांट पाए जाते हैं। फाइव टाइप्स ऑफ प्लांट्स होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? Trees, herbs, shrubs, creeper and climbers. अब हम लोगों का टॉपिक है पार्ट्स ऑफ ए प्लांट। हम लोग पार्ट्स ऑफ प्लांट पढ़ेंगे। तो बेसिकली पार्ट्स ऑफ प्लांट्स दो ही होते हैं, root system and shoot system. तो सबसे पहले हम लोग रूट सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे कि रूट सिस्टम कहते किसे हैं। तो रूट सिस्टम उसे कहते हैं the portion of plants which grow below the ground in downward direction, this portion of plant is called root system. जो पोर्शन प्लांट का पृथ्वी के नीचे ग्रो करता है उस प्लांट के पोर्शन को हम लोग क्या कहते हैं? रूट सिस्टम कहते हैं। Roots are mainly of two types. Roots system दो तरह के होते हैं, एक होते हैं फाइब्रस रूट, दूसरा क्या होते हैं? टैप रूट होते हैं। तो अब हम लोग फाइब्रस रूट के बारे में पढ़ेंगे। तो फाइब्रस रूट एक बंचेज ऑफ रूट होता है, यानी बहुत सारे रूट एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं and all roots are connected to the stem. इसमें क्या होता है कि सभी रूट स्टेम से कनेक्टेड होता है। तो सब जब एक दूसरे से कनेक्टेड होता है तो वो एक गुच्छा का फॉर्मेशन करता है। तो इसीलिए हम लोग क्या कहते हैं, fibrous root is a bunches of root. ये रूट का गुच्छा होता है and all roots are connected to stem. और इसमें जितने भी रूट्स होते हैं वो स्टेम से कनेक्टेड होते हैं। ये किस किस चीज़ में ये ऐसे रूट पाए जाते हैं? तो वीट, ग्रास, राइस, मैस, ज्वार, बाजरा, इस सब चीज़ में ये इस फाइब्रस रूट पाया जाता है। अब हम लोगों का है टैप रूट। टैप रूट कहते किसे हैं? टैप क्या होता है, एक टैप रूट एक डोमिनेंट रूट होता है। उसमें एक ही रूट, उसका जो सेंटर रूट होता है वो बहुत ज़्यादा, उम, थिक होता है और सॉलिड होता है, यानी मोटा और फुला हुआ रहता है। वो रूट क्या होता है, स्टेम से कनेक्टेड रहता है और उसमें एक hair like strip, hair strip like structure होता है जो रूट को सपोर्ट करता है टू स्टैंड, वो स्टैंड करने में सपोर्ट करता है। तो टैप रूट क्या है, एक डोमिनेंट रूट है। उस क्यों, क्यों डोमिनेंट है? क्योंकि उसमें बहुत सारे रूट्स होते हैं बट उसमें वो ज़्यादा स्ट्रांग रहता है। वही रूट क्या होता है, स्टेम से कनेक्टेड होता है। तो ऐसे रूट को हम लोग क्या कहते हैं, टैप रूट कहते हैं। और टैप रूट पाया किस में जाता है, तो ऑलमोस्ट जितने भी पल्सेज हैं उसमें टैप रूट ही पाए जाते हैं, जस्ट लाइक मूंग, ग्राम्स, लेटिन्स, ये सब में क्या होता है कि टैप रूट पाया जाता है। अब टैप रूट का एक एग्जांपल आप देख लीजिए, रेडिश, कैरोट, बीट रूट, ये सारे जो रूट्स हैं वो टैप रूट्स के एग्जाम्पल हैं। अब हम लोगों का है फंक्शंस ऑफ रूट। तो फंक्शंस ऑफ रूट, पहले तो हम लोग रूट के फर्स्ट फंक्शन के बारे में पढ़ते हैं। रूट का एक काम है कि प्लांट को सही से खड़े रखने में वो मदद करता है, वो सपोर्ट देता है कि वो सही से प्लांट खड़ा रहे। सोचिए कि हम लोगों के बॉडी में यदि हमारा पैर नहीं हो तो क्या हम सही से खड़े रह पाएंगे? तो नहीं रह पाएंगे। तो उसी तरह जैसे हमारे बॉडी में फुट का इम्पोर्टेंस है, उसी तरह प्लांट्स में रूट का इम्पोर्टेंस है सही से खड़े रहने के लिए। वो उसको सपोर्ट करता है टू स्टैंड इरेक्ट, मतलब सीधा खड़ा रहने के लिए सपोर्ट करता है। दूसरा ये क्या करता है, सॉइल इरोशन से प्रिवेंट करता है। सॉइल इरोशन यानी मिट्टी का कटाव, transfer to soil one place to another place, that is called soil erosion. तो रूट क्या करता है, प्रिवेंट सॉइल इरोशन, यानी सॉइल इरोशन को रोकता है, यानी मिट्टी के कटाव को रोकता है। कैसे रोकता है? तो जितने भी उसमें रूट के हेयर स्ट्रिप होते हैं, रूट होते हैं, वो मिट्टी को पकड़े हुए रहते हैं, जिससे वो क्या करता है, वो मिट्टी एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफ़र नहीं होती है। सेकेंड, रूट का क्या काम है? तो सेकेंड रूट का काम है it's work as a transport, ये ट्रांसपोर्ट का काम करता है। पहले तो हम लोग देखते इसका एक काम देख समझ लेते हैं फर्स्ट इसका, उसके बाद सेकंड काम है इसका absorption. Absorption it means root absorb water and minerals from the soil. Root क्या करता है, वाटर और मिनरल्स सॉइल से कलेक्ट करता है। जो रूट का हेयर स्ट्रिप होता है या रूट होता है वो सॉइल में जो प्रेजेंट रहते हैं वाटर और मिनरल्स, उसको वो एब्जॉर्ब करता है। और थर्ड रूट का क्या काम है, ट्रांस, ट्रांसपोर्ट करना। It means it take, root take water and minerals from soil and transfer stem. Root एक ट्रांसपोर्ट का भी काम करता है। ट्रांसपोर्ट समझते हैं किसे कहते हैं, जिस पे हम लोग बैठ के एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं। उसी तरह रूट भी काम क्या करता है कि वो सॉइल से न्यूट्रिएंट्स और वाटर को एब्जॉर्ब करता है और स्टेम में पहुंचाता है। तो ये है फंक्शंस ऑफ रूट। अब देखिए कुछ रूट का आपके पास एग्जाम्पल दिया गया है, टर्निप, बीट रूट, कैरेट, रेडिश, ये सब इस, ये सब कौन से रूट होंगे? तो ये सब टैप रूट होंगे, because they are dominant root. आप इसमें पिक्चर से भी देख सकते हैं कि ये और सब रूट से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बहुत ज़्यादा मोटा है, इसीलिए इसको हम लोग डोमिनेंट रूट भी कहते हैं। अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट है सूट सिस्टम। सूट सिस्टम कहते किसे हैं?
The portion of plants which grow above the ground is called shoot system. जो पोर्शन प्लांट का अर्थ सरफेस के ऊपर ग्रो करता है वैसे पोर्शन ऑफ प्लांट को हम लोग क्या कहते हैं? शूट सिस्टम कहते हैं। They consist stem, flowers, leaves, seeds, buds, branches etcetera. इसमें कौन कौन से पोर्शन कंसिस्ट करते हैं? तो stem, flower, fruits, branches, leaves, ये सब इसमें कंसिस्ट करते हैं। शूट सिस्टम ये सब पोर्शन भी हम लोगों को पढ़ना होगा। तो आ, अब हम लोगों का टॉपिक है स्टेम। स्टेम कहते किसे? Plants may have stem, they are strong और वीक। कुछ प्लांट्स के जो स्टेम होते हैं किसी के स्ट्रॉन्ग होते हैं तो किसी के वीक होते हैं, किसी के वुडी होते हैं तो किसी के सॉफ्ट होते हैं। तो different types of plants have different types of capacity of stem. So the colour of stem is brown और ग्रीन। स्टेम का कलर ब्राउन और ग्रीन होता है और स्टेम भी प्लांट को सही से खड़े रहने में मदद करता है। अब हम लोग पढ़ेंगे कुछ प्लांट्स के स्टेम क्या होते हैं, वुडी होते हैं, जिसका हम लोग यूज करते हैं एज ए फर्नीचर में यूज करते हैं या एज ए फ्यूल्स भी हम लोग यूज करते हैं। अब है फंक्शन ऑफ स्टेम। तो फंक्शन ऑफ स्टेम है कि stem take water and minerals from root and transfer the various part of the plant. Stem क्या करता है, रूट से वाटर और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करता है और जितने भी प्लांट्स के पार्ट्स होते हैं उस प्लांट्स के पार्ट्स में वो क्या करता है, ट्रांसफ़र करता है। They carry food from leaves to all parts of the plant. और उसका दूसरा भी काम है कि जो फूड जो प्रिपेयर करता है during the process of photosynthesis, food जो प्रिपेयर करता है उस फूड से वो ग्लूकोज को एब्जॉर्ब करके प्लांट्स के पूरे बॉडी पूरे पार्ट्स में ट्रांसफ़र करता है। कुछ उसके बाद नेक्स्ट है कुछ some plants valuable to use sources of food. कुछ प्लांट्स के जो रूट्स हो सॉरी स्टेम होते हैं वो एज ए फूड भी हम लोग खाते हैं, जैसे potato, sugar cane, ginger, onion. These are the examples of stem and we eat them because they store food in them. Some plants are woody and we use this wood as a furniture, as a fuel. We get latex and grains from the some plant. कुछ प्लांट से हम लोग गम्स लेते हैं, कुछ प्लांट से हम लोगों को कलर करने वाला सामान मिलता है उसके स्टेम से, तो उसका यूटिलाइज हम लोग अपने डेली लाइफ में करते हैं। तो हम, हम लोगों के लाइफ में प्लांट्स का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। तो हम लोगों को जितना मात्रा में हम लोग कटिंग ऑफ ट्रीज़ करते हैं उससे ज़्यादा मात्रा में हमें प्लांट को लगाना चाहिए। जैसे आप देखिए एक पेड़ को कट करने में हमें मुश्किल से पाँच से दस मिनट लगेगा और उसको ग्रो होने में कई साल लग जाते हैं। इसलिए प्लांटिंग ट्री, हमेशा पेड़ लगाने की कोशिश कीजिए। अगले क्लास में हम लोग लीव्स पढ़ेंगे और लीव्स के फंक्शंस के बारे में पढ़ेंगे। आप लोग इसको अच्छे से इस वीडियो को देखिएगा और फिर हम नेक्स्ट क्लास में लीव्स और लीव्स के फंक्शन और सीड्स के बारे में, फ्रूट्स के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। Thank you.